प्रद्धान मंत्री मेर सम्मिलन में क्या कुछ कह रहे हैं वो भी सुन लेते हैं मेरी काशी में मैं आप सब का रदय से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे लिए ये बहुत ही सौभाग्य का आउसर होता कि मैं स्वयम बहां रह करके मेरी काशी में मैं आपका स्वागत करता, आपका संमान करता लेकिन समय की कुछ सिमाओं के कारण मैं खुद तो वहां नहीं रह करके आपका स्वागत कर पा रहा हूँ लेकिन मुझे पक्का विषवास है काशी वासियों ने आपकी मेहमान नवाजी में कोई कमी नहीं रखी होगी आपकी भर्वचक खातिरदारी की होगी चिंता की होगी और अगर कुछ कमी रह भी गई हो तो दोश काशी वाज्चियों का नहीं होगा वो दोश मेरा होगा और इसलिए आप जुरूट छमा करेंगे और काशी के आपके इस वास्तव्य को आप भर पेट एंजोई भी करेंगे और मिल पेट करके भावी भारत के लिए भारत के शहरों के उजवल भविष्च के लिए अपने अनुभवों को साजा करेंगे बहुत सी चीजें एक दुसरे से सिखेंगे और अपने अपने शहर को अपने अपने तरीके से और आगे बढ़ाने के लिए सुन्दर से सुन्दर सहर बनाने के लिए वाइबरन सहर बनाने के लिए एक जागरित सहर बनाने के लिए आप कोई कसर नहीं छोड़ेंगे ऐसा मेरा पूरा विस्वास है आप सभी मेर साहवान जरूर अपने कारकाल में अपने शहर को कुछ न कुछ देना चाहते ही होंगे आप जरूर चाहते होंगे कि आप अपने शहर में कुछ ऐसा करके जाएं ताकि आने वाले समय में पाइट पचाथ बीच साल के बाद जब भी कोई शहर में आये तो चर्चा करें जब फ़लाने सज्जन यहां मेर थे या फ़रानी वहन यहां मेर थी तब यह सहर में यह काम हुआ था एक याद बन जाएगी एक दिशा बन जाएगी और हर किसी के मन में यह सपना भी रहना चाहिए यह संकल्प भी रहना चाहिए और इस संकल्प की पूर्ति के लिए जी जान से जुड़ जाना भी चाहिए और जनता ने जब हमपर विश्वास रखा हो नगर का पुरा दाई तो हमें दिया हो तो हमें भी इसको भली भाती पुरा करने का प्रयास करना चाहिए और मुझे पका विश्वास है कि आप सब उस दिशा में जुरूर कुछ नो कुछ करते होंगे जुरूर उसका अच्छा परणाम मिले इसके लिए आपका प्रयास रहते होंगे और मैं आज शहरी विकास मंत्राले को यूपी सरकार को और आप सभी को भी बहुत बधाई देता हूँ कि आपने इस महत्वपून कारक्रम में के लिए बनारस को चुना है मेरी काशी को चुना है देश के विकास के लिए आपके संकल्पों से बाबा विश्वनात का आशिरवाद जुड़ेगा तो आप सब कुछ न कुछ नया प्राप्त करके नई प्रेणा ले करके नया उमंग ले करके अवश्य अपने अपने कारक्रम में लोटेंगे काशी में हो रहे इस कारक्रम को मैं कई संभावनाओं के साथ जोड़ कर देख रहा हूँ एक और बनारज जैसा दुनिया का सबसे प्राचिन शहरों में से एक स्थान और दूसरी और आधुनिक भारत के आधुनिक शहरों की रुप रेखा कि अभी हाल में जब मैं काशी में था तब मैंने कहा भी था कि काशी का विकास पूरे देश के लिए विकास का एक रोड में बन सकता है हमारे देश में ज्यादा तर शहर पारमपारिक शहर ही है पारमपारिक तरीके से ही विख्षित हुए है आधुनी करण के इस दौर में हमारे इन शहरों की प्राचिनता में भी उतनी एहमियत है हम अपने प्राचिन शहरों में उनकी हर गली से, हर पत्थर से, हर पल से इतियास के हर तबारिक से बहुत कुछ से, उनके इतियासिक अनुभवों को हम अपने जीवन की प्रेणा बना सकते है हमारी विरासत को सहजने की, समारने की नएने तौर तरीकों हम विख्षित कर सकते है हम सीख सकते हैं लोकल कला काउशल को उसको आगे बनाने के तरीकों को कैसे लोकल स्कील और प्रोडक्स शहर की पहचान बन सकते हैं इस अनुभव को साथियों आप लोग जब बनारस गुमेंगे और आप ऐसे बहुत लोग आये हैं जो पहले कभी ने कभी तो आये ही होंगे तो पुरानी स्पुर्तियों के साथ नए बदलाव को आप जुरुत तुलनाप्रुत से देखेंगे और साथ साथ आपके दिमाग में अपना शहर भी सवार हो जाएगा और आप हर पल देखेंगे कि मैं जिस सहर से हूँ वहां की गली और काशी की ये गली मैं जिस शहर में हूँ वहां की नदी और यहां की नदी हर चीज आप एक पल-पल-पल तुलनात्म करते अब्यास करेंगे और आपके साथ जो और मेर होगे उनके साथ भी अप चर्चा करेंगे उन्होंने क्या किया है कैसे किया है हम सब को चर्चा करते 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 नए विचार मिलेंगी नई कल्पनाई मिलेंगी नए कारकमों की रचना त्यार होगी और वो अपने शहर में जाकर के जब आपका नेतृत्व उस काम को खरेगा तो आपके शहर के लोगों को आपके राज्य पुरे देश में हर वर्ष स्वच्छ शहर की गोशना होती हैं लेकिन मैं देख रहा हूं धीरे धीरे कि कुछी शहरों ने अपनी जगा बना ली है अच्छी बात है लेकिन बाकी शहर निराश होकर के बैठ जाएं कि ये तो उनी कोई इनाम जाने वाला है वो ही आगे बढ़ हम तो नहीं कर पाएंगे ये मानसिक्ता नहीं होनी चाहिए आप सभी मेर संकल्प करें कि अगली बार स्वच्छता की इस परधा में आप किसी से पीछे नहीं होंगे आपके शहर किसी से पीछे नहीं होगा ये संकल्प कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं मैं तो कहूगा हमारे हर्दिप पुरी जी को अब हम ये भी कोशिश कर सकते हैं कि जो स्वच्छ शहर है उनको तो इनाम देंगे ही देंगे उनको तो रेक्रिणाइज करेंगे सन्मानिज करेंगे लेकिन जो अच्छा होने का सबसे ज्यादा प्रयास कर रहे हैं उनको भी हम रेक्रिणाइज करें और जो बिलकुल आग बंद करके बैठ गए हैं कुछ करना ही नहीं है उनकी सुची भी निकाले और उन राज्यों में अडूर्टाइजमेंट करें कि देखिए इस राज्ये के तीन शहर हैं वो इस स्वच्छता में कुछ नहीं कर रहे हैं त जनता का दबाव इतना बढ़ेगा कि हर किसी को काम करें का बद चाइगा और मेरी मेरों से आग रहा हैं कि कि आप सिर्फ स्वच्छता को साल भर के कार्कमीकूर्णे नहीं और ? हर महिना बोड के बीच हर बोड के बीच स्वच्छता की स्पर्धा और्गनाईज कर सकते हैं क्या जूरी बना करके इस महिने में कौन सा बोड सबसे जादा स्वच्छता का इनाम ले रहा है। अगर शहर के बॉर्डों में कॉंपूटिशन होगी बॉर्ड के कांसिलर्स के बीच में स्परधा होगी तो उसका क्यूमिलिटिव इफेक्ट टोटल जो इफेक्ट है वो पूरे शहर का रूप बदलने में काम आएगा और इसलिए मैं तो चाहूंगा दूसरा जैसे सच्छता क्यों लृणिञा। आकर checkbook सांध्रियक करण फी कि टूटिफिकेशन यह भी कि मैं तो चाहता हूं हृ। दुनिया में beauty competition होती है जो होती है वो होती है मुझे उसमें कुछ कहना नहीं है लेकिन क्या हम हमारे नगर में world beauty competition कर सकते हैं क्या कौन सा बॉर्ड सबसे ज्यादा beautiful है सफाई का parameter हो सकता है सांदर्य की तुरुष्टी से किये गए initiative का parameter हो सकता है हर नगर अपना विक्सित करें जूरी बनाएं